नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो आज हम करेंगे आपकी अभ्यास पुस्तिका का अध्याय शमशान। शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लास्ट में कमेंट लिखें कि आप कर्नाटका के किस प्लेस को बिलोंग करते हैं और इसे शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं। ये अध्याय है शमशान, जो mannu Bhandari ने लिखा है। हिंदी कहानीकार mannu Bhandari का जन्म 1931 में मध्य प्रदेश के भानपुर नामक गांव में हुआ। यहाँ पे इनका बर्थ हुआ है। उच्च शिक्षा प्राप्ति के लिए आपने काशी हिंदू विश्वविद्यालय में प्रवेश लेकर वहीं से एमए की उपाधि प्राप्त की। हायर स्टडीज़ उनकी हुई हिंदू काशी हिंदू विश्वविद्यालय से। नई पीढ़ी की महिला कथाकारों में आपका विशिष्ट स्थान है। यानी ये मेन जो लेडी हैं वो हैं लिखने वाली। आपका विवाह हिंदी साहित्यकार श्री राजेंद्र यादव से हुआ। आपने अपनी कहानियों में नारी जीवन की समस्या को मार्मिक ढंग से रेखांकित किया है। आपकी रचना शैली संयत और प्रवाहपूर्ण है। भाषा सजीव और आडंबर शून्य है। तो इनकी जो लेखनी है उसके अंदर सजीवता है, जो ये लिखती हैं तो वो हमारी आंखों के आगे साकार हो जाता है। आपके कहानी संग्रह में हार गई, तीन निगाहों की एक तस्वीर, यही सच है, एक प्लेट सैलाब आदि। पहाड़ी मनुष्य का परिचय देते हुए शमशान से कहता है, जीवन की पूर्णता के लिए वह फिर फिर प्यार करता, जीवन जीवित रहने की ललक के चलते वह हर वियोग झेल लेता है, व्यथा सह लेता है, लेकिन सबसे अधिक प्रेम तो मनुष्य अपने आप से करता है। प्रस्तुत कहानी में mannu Bhandari इस सत्य को उजागर करती हैं। तो ये जो कहानी है ये शमशान यानी जहाँ मरने के बाद हमारी बॉडी जो है उसको बरी किया, वो जलाया जाता है, उस जगह की एक घटना, एक कहानी जो है उसको mannu Bhandari ने चित्रित किया है और ये बताने का प्रयास किया है कि व्यक्ति जो है वो सबसे अधिक अपने आप से ही प्रेम करता है। मनुष्य की स्वार्थपरता यानी खुद के उप, खुद का जहाँ पे स्वार्थ उनका सिद्ध होता है वही वो करते हैं। सुख लोलुपता, सुख प्राप्त करने की इच्छा और जीवन की वास्तविकता यानी जो रियलिटी है का परिचय कराते हुए प्रस्तुत व्यंग रचना रचित चयनित है। तो ये एक व्यंग रचना है यानी कि एक मजाक है या एक जोक जो है उसको कहानी के रूप में बताया गया है। रात के दस बजे होंगे। शमशान के एक ओर डोम ने बेफिक्री से खाट बिछाते हुए कबीर के दोहे की ऊंची तान छेड़ी। जेहि घट प्रेम न सरचे सोई घट जान मनास। तो डोम जो है वो क्या होता है, जहाँ पे शमशान घाट होता है वहाँ पे बॉडीज़ को जलाने के लिए एक आदमी होता है देखरेख करने के लिए, उसे डोम कहते हैं। उस जाति को डोम कहा जाता है। शमशान का दिल भर आया। एक सर्द आह भरकर उसने पहलू में खड़ी पहाड़ी से कहा, यानी शमशान घाट जो है उसके, उसका मानवीकरण किया गया है और वो पास में खड़े हुए माउंटेन से बोल रहा है, मैं इंसान को जितना प्यार करता हूँ उतना ही घृणा उससे पाता हूँ। यानी मैं जो है वो ह्यूमन बीइंग है, उनको बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन वो मुझे घृणा से देखते हैं। क्यों? क्योंकि मरने के बाद वहाँ पर उनके जो सगे संबंधी उन्हें जलाया जाता है, इसीलिए इंसानों को शमशान घाट जाना अच्छा नहीं लगता। पर वास्तव में मैं इतना बुरा नहीं हूँ। संसार में जब मनुष्य को एक दिन के लिए भी स्थान नहीं रह जाता, तब मैं उसे अपनी गोद में स्थान देना देता हूँ। चाहे कोई अमीर हो या गरीब हो, वृद्ध हो या बालक हो, मैं सबको समान दृष्टि से देखता हूँ। पर इससे क्या होता है, मेरे पास वह प्रेम नहीं जो मनुष्य को सबसे की सबसे बड़ी निधि है। मेरे दिल में मोहब्बत का चिराग रोशन नहीं होता जिसके पल पर मैं उसके दिल में अपने लिए थोड़ा सा स्थान बना सकूँ। नहीं जाना जानता खुदा ने मेरे साथ ऐसी बेइंसाफ़ी सलूक क्यों की है। तो इसके अंदर जो शमशान है वो बोल रहा है कि मैं बहुत अधिक प्रेम करता हूँ, लेकिन फिर भी आप सभी जानते हैं कि शमशान घाट कब जाया जाता है, जब इंसान के लिए मर जाता है और संसार में रहने के लिए एक दिन भी शेष नहीं रहता उसके पास। तो इसीलिए हमें शमशान जाना पसंद नहीं है। अगला है, शहर और शमशान के बीच खड़ी पहाड़ी मुस्कुरा दी। उसकी यह व्यंग्यात्मक मुस्कुराहट शमशान के हृदय में चुभ गई। उसने पूछा, क्या तुम्हारी कभी यह इच्छा नहीं होती कि तुम्हारे पास भी इंसान की तरह प्रेम भरा दिल होता, जिसमें अपने प्रिय के लिए मर मिटने की तमन्ना मचलती रहती? कभी कभी दूर दूर से हवाएं आती और लैला मजनू और शीरी फरहाद की प्रेम कहानियाँ मुझे सुना जाती हैं। तो सच मानना मैं तड़प कर रह जाता हूँ कि काश मैं भी मजनू होता और लैला के वियोग में अपने को कुर्बान कर देता। प्रिय की प्रतीक्षा में राह में पलकों के पावड़े बिछाकर बैठ बैठा रहता। सावन की उठी घटाएं मेरे मन में हुक उठाती और बसंत की सुरमई सांझें मेरे मन में तड़प बनकर रह जाती। प्रिय का जीवन ही मेरा जीवन होता। जिसके हृदय में प्रेम नहीं, स्निग्धता नहीं, सरसता नहीं, केवल धू धू करती आग की लपटें हैं। तो इसके अंदर जो शमशान है वो पहाड़ी से कह रहा है कि वो भी चाहता है कि वो इंसान की तरह हो, क्योंकि इंसान के पास प्रेम जो है वो सबसे अच्छी अनुभूति है और वह भी उसे महसूस करना चाहता है। एक आंख से शमशान की ओर और दूसरी आंख से शहर को और उसमें बसे इंसानों को देखने वाली पहाड़ी ने पूछा, बड़ी तमन्ना है इंसान बनने की? शमशान ने कहा, तमन्ना मनुष्य के पास जैसा प्रेममय हृदय है, तमन्ना का अर्थ है इच्छा।
उसे पाने के लिए मैं अपने जैसे सौ जीवन भी कुर्बान कर सकता हूँ। पहाड़ी मुस्कुरा दी। इतने में ही किसी के करुण क्रंदन से शमशान के शुष्क हृदय को दहला दिया। करुण क्रंदन मतलब बहुत अधिक तेज रोने से। एक छोटी सी भीड़ किसी शव के साथ चली आ रही थी। उसमें एक सुंदर नवयुवक फूट फूट कर रो रहा था, मानो किसी ने उसका सर्वस्व लूट लिया हो। लाश उतारी गई। वह उस नवयुवक की पत्नी थी, यानी वाइफ थी। युवक का क्रंदन शमशान के हृदय को भेद रहा था, यानी वो बहुत अधिक तेजी से रो रहा था। सारा क्रियाक्रम समाप्त कर जैसे जैसे उस युवक को संभाल कर वे लोग ले गए और शमशान सोचता रहा, कितना प्यार करता होगा यह अपनी पत्नी को, काश मैं भी किसी को प्यार कर सकता। दूसरे दिन सांझ के धुंधले प्रकाश में शमशान ने देखा वही युवक आ रहा है। उसने कल के और आज के चेहरे में ज़मीन आसमान का अंतर है। एक रात में ही जैसे वह बूढ़ा हो गया है, आंखें सूजकर लाल हो गई हैं। वह पागलों की तरह लड़खड़ाता हुआ आया और अपनी पत्नी की राख बटोरने लगा। कुछ देर उसकी हिचकियाँ लेता रहा और उसकी आंखों से निरंतर अश्रु बह रहे थे, यानी आंसू आ रहे थे। फिर जैसे भावनाओं का बांध टूट गया, वह सिर फोड़ फोड़ कर रोने लगा और चीखने लगा, तुम मुझे छोड़कर कहाँ चली गई सुकेशी? याद है कितनी बार तुमने कस्में खाई थी कि ज़िंदगी भर तुम्हारे साथ दूंगी, पर दो वर्षों में ही तुम मुझे अकेला छोड़कर चली गई। अब मैं तुम्हारे बिना जीवित नहीं रह सकता। तुम मुझे अपने पास बुला लो, नहीं तो मुझे ही तुम्हारे पास आने का कोई उपाय करना पड़ेगा। तुम नहीं तो मेरे जीवन का कोई अर्थ नहीं, कोई सार नहीं, कोई रस नहीं। तुम ही तो मेरे जीवन, मेरा जीवन थी, मेरी प्रेरणा थी। अब मैं जीवित नहीं, जीवित रहकर ही क्या करूँगा? मुझे अपने पास बुला लो, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता, नहीं रह सकता, किसी तरह नहीं रह सकता। इसी प्रकार वह विलाप करके रोता रहा और सिर फोड़ता रहा। मूक शमशान अपनी सूखी पथराई आंखों से इस दृश्य को देखता रहा। इंसान बनने की, प्रेम करने की और अपने प्रेम के वियोग में इस नवयुवक की भांति मर मिटने की तमन्ना अधिक जोर पकड़ने लगी। वह सोचता रहा, काश मैं भी इसी की तरह किसी तरह दिलो जान से प्यार कर सकूं। उसके इस पहलू पर खड़ी पहाड़ी मुस्कुराती रही। तो इसके अंदर जो युवक है वो अपनी पत्नी के मरने पर विलाप कर रहा है और कह रहा है, तुम मुझे छोड़कर क्यों चली गई, मुझे भी तुम्हारे पास आना है। रो धोकर वह व्यक्ति तो चला गया, पर शमशान के हृदय को उसके आंसू गर्म सलाखों की तरह दग्ध करते रहे। उसने पहाड़ी से कहा, इस व्यक्ति की व्यथा ने मेरे हृदय को मथ डाला। यों तो यहाँ रोज़ ही ऐसे व्यक्ति, कितने ही व्यक्ति आते हैं, पर न जाने क्यों उसके दुख में इतनी वेदना, ऐसा क्या था जो मैं कभी नहीं भूल सकूँगा। तुम देखना, अब यह जीवित नहीं रहेगा। एक दिन में ही अपनी प्रेयसी के वियोग में जिसने अपने शरीर को आधा बना दिया, वह भला कितने दिन इस प्रकार जीवित रह सकेगा। वह अवश्य ही रो रो कर प्राण दे देगा। और मैं भी चाहता हूँ कि वह मेरी गोद में आ जाए और मैं दोनों को हमेशा के लिए मिला दूँ। तो वो शमशान कह रहा है कि काश ये व्यक्ति भी मर जाए और जल्दी ही मेरे पास आ जाए।
ताकि मैं दोनों को मिला सकूँ। सारे दिन वह युवक के शव की प्रतीक्षा करता रहा, पर शव न आया। हाँ, आसमान में जब शाम साँझ का धुंधल का साँझ यानी इवनिंग का धुंधल का छाने लगा तो वह युवक आया और वैसे ही पागलों की तरह प्रलाप करने लगा, यानी रोने लगा। तीन चार दिन तक यह क्रम बना रहा, फिर युवक का आना बंद हो गया, पर शमशान उसे न भूल सका। प्रत्येक शव को वह जाने किस उत्सुकता से देखता और फिर कुछ खिन्न हो जाता, यानी परेशान हो जाता। है एक दिन उसने पहाड़ी से पूछा, तुम्हें तो शहर का कोना कोना दिखाई पड़ता है, बता सकते हो उस युवक का क्या हाल है? पहाड़ी ने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं। शमशान ने कहा, मेरा अंतःकरण रह रह कर कह रहा है कि अवश्य ही उसने आत्महत्या कर ली होगी, नहीं सुसाइड कर ली होगी। वह शायद नदी में डूब गया होगा या किसी ऐसे उपाय से उसने अपना अंत कर लिया होगा कि मैं उसकी लाश को भी न देख पाया। मेरी कितनी तमन्ना थी कि मैं उसे उसके प्रिया के पास पहुँचा देता। पहाड़ी ने पूछा, तुम्हें विश्वास है वह मर गया होगा? शमशान खींच उठा, तुम तो बिल्कुल ही पत्थर हो, जिसके हृदय को प्रेम की पीर ने बेच दिया वह कभी जीवित रह सकता है? पहाड़ी केवल मुस्कुरा दी। दिन आए और चले गए। अपने आंचल को इंसान, अपने आंचल में इंसान को अपने प्रेमियों के वियोग में आंसू बहाते देखकर शमशान का मन इंसान के प्रति अधिक श्रद्धालु होता और यह क्रमशः हो गया। शमशान इंसान के अलौकिक गुण गाया करता और पहाड़ी मुस्कुराया करती, यानी जो शमशान है वो आदमी के व्यवहार से बहुत ही इम्प्रेस था। इसी प्रकार तीन वर्ष बीत गए। तीन वर्ष की लंबी अवधि भी शमशान के मन में उस सुंदर युवक की व्यथा को ना पहुंच सकी। वह अक्सर उसकी बातें करता, उसकी, उसके उन आंसुओं की बातें करता जो उसकी, उसने अपनी प्रेयसी के वियोग में बहाए थे। उसने उस अनुपम प्रेम की बात करता जिसने जिसने उसे अवश्य ही आत्महत्या के लिए बाध्य कर दिया होगा। उसके उस करुण विलाप की बात करता जो आज भी उसके हृदय को मथ डाल रही है। तो शमशान जो है वो उस युवक की हमेशा बातें करता रहता था और सोचता था कि अवश्य उसने आत्महत्या कर ली होगी, सुसाइड किया होगा। तभी एक दिन उसके हृदय किसी परिचित स्वर की करुण चित्कारों से दहल गया। उसने देखा वही सुंदर युवक एक छोटी सी भीड़ के साथ शव लिए आ रहा है। शमशान में ने सोचा वह अभी जीवित है, इस अभागे पर ईश्वर ने कौन सा दुख डाल दिया। पर वहाँ पर जो बातचीत हो रही थी उससे समझते देर न लगी है उसकी पत्नी है। सब लोग कह रहे थे इसे भाग्य में पत्नी का सुख नहीं लिखा है, वरना पाँच वर्ष में ही दो दो पत्नियां छोड़कर नहीं चली जाती। अभी बेचारी की उम्र ही क्या है। आज भी युवक का क्रंदन क्रंदन यानी रोना अत्यंत करुण था। आज भी उसकी चित्कारें हृदय को दहला देने वाली थी। आज भी उसके आंसू गर्म सलाखों की भांति हृदय को दहला देने वाले थे। उसके उसके पहले दिन के रूप में और आज के रूप में कोई विशेष अंतर नहीं था। जैसे जैसे धीरज बंधा कर लोग पकड़ कर लोग उसे ले आए तो वो उसी तरह से करुण विलाप कर रहा था जैसे उसकी पहली पत्नी के मरने पर कर रहा था।
शमशान के मन में वर्षों से मनुष्य के अलौकिक प्रेम की जो धारणा जमी हुई थी, उसको पहली बार हल्का सा धक्का लगा। संध्या समय वह युवक फिर आया और अपनी पत्नी की राख में लोट लोट कर विलाप करने लगा। मैंने स्वप्न में भी नहीं सोचा कि था कि तुम मुझे इस प्रकार छोड़कर चली जाओगी। यदि मुझे इस तरह मझदार में छोड़कर जाना ही था तो मेरे साथ क्यों दिया? अब मैं तुम्हारे बिना कैसे जीवित रहूँगा? तुम्हें अपनी मधुर मुस्कानों से एक ही दिन में मेरे मन से सुकेशी की व्यथा को पहुँच दिया था। सुकेशी उसकी पहली पत्नी। मैं मन प्राण से तुम्हारा हो गया था, तुम ही मेरा प्राण थी। अब यह निष्प्राण देह कैसे जीवित रहेगी? कितने दिन जीवित रहेगी? मुझे अपने पास बुला लो, अब मैं संसार में नहीं रह सकता। सुकेशी, तुम तो मेरी अनुगामी थी, इसीलिए मुझे उस, अब उसका अभाव नहीं खटका, पर तुम तो मेरी सहगामिनी थी। हम तो हम तो दो शरीर एक प्राण थे, जब प्राण ही चले गए तो शरीर का क्या प्रयोजन। तो इस तरह से वो बताता है कि जो सेकंड वाइफ है वो उसके लिए अधिक प्रिय है क्योंकि वो उसके साथ चलती है, और सुकेशी जो है वो उसकी अनुचर थी, यानी जो वो कहता था उसी के अनुसार काम करती थी। इसी तरह वह रोज़ आता, घंटों विलाप करता और चला जाता। उसकी आंखों में कुछ ऐसी शक्ति थी कि उसके विलाप में कुछ ऐसी सच्चाई थी कि शमशान के मन में पहले जो हल्के सा संदेह की रेखा उभर आई थी वह अब मिट गई। एक बार फिर शमशान उसके शव की प्रतीक्षा करने लगा और अधिक दृढ़ विश्वास के साथ इस धक्के ने अवश्य उसके जीवन का अंत कर दिया होगा। शमशान बराबर मन से यह साध संजोए बैठा था कि कब उस युवक और उसकी पत्नी को अपनी गोद में सदा के लिए मिला दे। ऐसा मिलाप जिसमें वियोग का भय न हो, बिछड़ने की आशंका न हो, पर उसका शव न आया। उसके हृदय की लालसा लालसा बनी रह गई। फिर वही ढर्रा चल पड़ा। रोज ही न जाने कितने शव जलते, मनुष्य रोते, शमशान के मन, शमशान मनुष्य के अलौकिक प्रेम के गुण गाता और पहाड़ी मुस्कुराती। अंतर था केवल इतना कि शमशान के स्वर में कुछ उतार आ गया था और पहाड़ी की मुस्कुराहट में व्यंग अधिक स्पष्ट हो गया था और प्रखर हो गया था। दो वर्ष और बीत पाए होंगे कि शमशान के कानों में फिर वही परिचित स्वर सुनाई दिया और उसने आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा जब उसने देखा कि वह युवक इस बार अपनी तीसरी पत्नी के शव को जलाने के लिए आया। उसने सोचा शायद बिना प्रेम के ही अपने मजबूरी से विवाह कर लिया होगा, पर उस युवक का विलाप सुना तो भ्रम भी जाता रहा। आज भी उसका क्रंदन उतना ही करुण था, आज भी उसकी चित्कार हृदय को दहला देने वाली थी, आज भी उसकी अश्रुधारा गर्म सलाह की भांति दग्ध कर देने वाली थी। उसके पहले वाले रूप में और आज के रूप में कोई अंतर न था। उसकी बातें वही थी, केवल अंतर यह था कि आज उसने तीसरी पत्नी का सबसे अधिक गुणी दिखाई दे रही थी। वह दावा कर रहा था कि तीसरी पत्नी से उसे सच्चा प्यार था। पहली दो पत्नियां उसका प्रेम बचपना था, ना समझी थी। पहली पत्नी अनुगामी थी, दूसरी सहगामी थी, तीसरी अग्रगामी थी। अनुगामी यानी पीछे चलने वाली, सहगामी यानी साथ चलने वाली और अग्रगामी यानी आगे चलने वाली उसकी पथ प्रदर्शिका थी, जिसके बिना वह एक कदम भी जीवित नहीं रह सकता। वही पुरानी बातें, वही विलाप, वही क्रंदन, मानो उसकी भावना के साथ कोई संबंध ही ना हो। कंठस्थ पाठ की तरह वह उसे दोहराए जा रहा था। मनुष्य के अलौकिक प्रेम की जिस भावना को शमशान अपने हृदय में बड़े यत्न से संजोए बैठा था, उसका वही हृदय इस दृश्य से पत्थर हो गया। वह अवाक हो गया, विमूढ़ सा देखता रहा। उसकी दृष्टि पथराई हुई थी, उसमें एक प्रश्न साकार हो उठा। तो शमशान जो है वो अभी तक आदमियों को अपने प्रिय के जाने पर क्रंदन करते हुए देखता था, रोते हुए देखता था, तो उसे लगता था कि मनुष्य के अंदर प्रेम जो है वो बहुत अधिक अच्छा गुण है और वो उसका सम्मान करता था। लेकिन अब उसने एक युवक को देखा कि एक पत्नी मरी, फिर दूसरी मरी, फिर तीसरी मरी, और वो हमेशा ही पहले वाली पत्नी है उसे मतलब उसके बजाय दूसरी या तीसरी पत्नी जब मरी तो उन्हें अच्छा कहने लगा। तो इससे शमशान का जो सोच थी उसको धक्का लगा। पहाड़ी ने उसकी हालत देखी तो तरस खाकर बोली, सचमुच तुम मूर्ख हो, इतना भी नहीं जानते कि इंसान प्रेम करता है उसे जीवन भी कम प्यारा नहीं है। वह प्रेम की स्मृति, कल्पना और आध्यात्मिक भाव पर ही जिंदा रहता है। जीवन की पूर्णता के लिए वह फिर फिर प्यार करता है। जीवित रहने की ललक के चलते वह हर वियोग झेल लेता है, व्यथा सह लेता है, क्योंकि सबसे अधिक प्रेम तो मनुष्य अपने आप से करता है। तो पहाड़ी है तब शमशान को समझाती है कि मनुष्य के लिए वह स्वयं सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। अगर कोई उसे छोड़कर चला भी जाता है तो भी जीवन आगे वो जीता है। तो इसी के साथ ये अध्याय समाप्त होता है। आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा पूरा। अगर आप अपने।